हेलो एवरीवन, दोस्तों मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको अपडेट किया था कि मैं कोरोना पॉजिटिव हूँ, मेरी तबीयत ख़राब है और उसके बाद से मैं ज़्यादा कुछ बता नहीं पाई थी आपको कोरोना के बारे में। सो, अब मैं रिकवर कर चुकी हूँ। इनफैक्ट मैं ही नहीं, मैंने आपको बताया था मेरी फैमिली की रिपोर्ट्स आना बाकी है, मेरी पूरी फैमिली ही कोरोना पॉजिटिव थी। सो, हम लोगों ने कैसे इन चीज़ों को फेस किया है, हमें कोरोना कैसे हुआ पहला, हम लोगों में क्या क्या सिम्टम्स थे, क्या क्या चीज़ें हैं जिसका जिसका हमने ख्याल रखा, और उसके बाद ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिनका आपको ख्याल रखना है अगर आपको कोरोना है या फिर नहीं है, दोनों ही कंडीशन पे। इन सब चीज़ों के बारे में आज बात करूंगी, पहली बात। दूसरा, जो भी इस वीडियो में होने वाला है वो मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है कोरोना को लेकर, मेरी फैमिली का एक्सपीरियंस है कोरोना को लेकर। इसमें ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जो मैंने खुद एक्सपीरियंस नहीं की हो। सो ये जो पूरी वीडियो है ये मेरे एक्सपीरियंस पे बेस्ड होने वाली है, तो मे बी शायद ये वीडियो आपके बहुत ज़्यादा काम आए, तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। मे बी ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाए। तो शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहला कि हमें you know कोरोना कैसे हुआ। तो देखिए, सबसे पहले जो सिम्टम्स दिखाई दिए थे वो मेरे फादर इन लॉ में दिखाई दिए थे। उनको हल्का सा फीवर आया था, हमने उनको मेडिसिन दी। सेकंड डे ही मेरी मदर इन लॉ को भी फीवर आ गया और थर्ड डे मुझे और मेरे हस्बैंड को भी फीवर हो गया। और फोर्थ डे होते होते हमारा जो फीवर था वो बहुत ज़्यादा हो गया, 102 और 3 तक वो फीवर हो गया था। हम सबको सबको खांसी थी, सबको फीवर था और सबके बॉडी में बहुत बहुत ज़्यादा पेन था। इवन मेरे जो फादर इन लॉ हैं उनको चक्कर भी आ रहे थे, उनकी कंडीशन, क्योंकि वो उनकी एज ज़्यादा है तो उनको ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी। उसके बाद जैसे ही हमें ये फील हुआ कि हम सबको कोरोना हो सकता है, तो हमने अपने आप को सबसे पहले क्वारंटाइन किया, अपना टेस्ट करवाया और हम सबकी वन बाय वन रिपोर्ट्स आती गई, सब लोग पॉजिटिव थे। हमने तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट किया, मेडिसिन्स ली और मेडिसिन्स लेना शुरू की। उसके बाद डॉक्टर्स ने कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए थे जो सभी लोग इस समय जानते हैं कि गर्म पानी पीना है आपको। हमने गर्म पानी पिया, लिक्विड ज़्यादा से ज़्यादा लिया। हम लोग ऑलमोस्ट लिक्विड पर डिपेंड थे, खाना बहुत कम खाया जा रहा था, इनफैक्ट भूख ही नहीं लग रही थी। सो खाना बहुत कम खा रहे थे, लिक्विड ले रहे थे, फ्रूट्स खा रहे थे जितना हो सकता है उतना, मेडिसिन ले रहे थे, गार्गल किया हम सब लोगों ने दिन में दो बार, सुबह और शाम को, नमक और हल्दी डालकर। इसके बाद स्टीम ली, उसमें अजवाइन हल्का सा डाल के उससे स्टीम लेते थे। एक बार तो हम कंपलसरी था कि लेना ही लेना है, कभी कभी दो बार ले लिया करते थे। सो वो स्टीम ली जिससे बहुत बहुत ज़्यादा रिलीफ मिला, जो लेना बहुत ज़रूरी है। और ये करते करते हमें कुछ वन वीक में रिलीफ मिलना शुरू हो गया। जो पाँच या छः दिन थे वो बहुत ज़्यादा क्रिटिकल थे, शरीर बहुत ज़्यादा टूट रहा था, बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही थी, इतना ज़्यादा पेन था बॉडी में कि करवट भी नहीं ली जा रही थी। सो, वो जो स्टार्टिंग का टाइम था पाँच छः दिन का, सात आठ दिन का, वो बहुत ज़्यादा क्रूशियल था।
अब देखिए, इस चीज़ में आपको क्या ध्यान रखना है कि इस बीच में ही हम लोगों ने ऑक्सीमीटर मंगवाया था और एक थर्मामीटर मंगवाया था चेक करने के लिए अपने आप को, क्योंकि कोरोना में सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये हो रही है कि ऑक्सीजन डाउन होता है, ऑक्सीजन कम हो जाता है, सांस नहीं आती है, इसकी वजह से डेथ हो रही है, जो मेन रीज़न है। उसके बाद सेकेंड रीज़न है हार्ट अटैक होना। सो, उस टाइम पर फीवर चेक करने के लिए एक थर्मामीटर मंगवाया था और ऑक्सीमीटर मंगवाया था, वो नीचे रूम में है। सो, क्या हुआ था, हम लोगों ने चेक किया ऑक्सीजन, मेरा, मेरे हस्बैंड का और मेरे फादर इन लॉ का ऑक्सीजन बिल्कुल ठीक था, लेकिन जो मेरी मदर इन लॉ है उनका ऑक्सीजन काफ़ी डाउन हो गया था। उनका जो ऑक्सीजन था वो 84 तक पहुंच गया था। हम सब लोग बहुत ज़्यादा घबरा गए थे क्योंकि 84 एक डेंजर कंडीशन आ जाती है किसी की, तो उन उस टाइम पर उनका ख्याल रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। सो, उस टाइम पर क्या हुआ था, हर दो घंटे में हम लोगों ने जो किया उनको स्टेबल करने के लिए कि 84 आया ऑक्सीजन, तो हम लोगों ने उनको दो घंटे में कुछ ना कुछ लिक्विड देना शुरू किया कि उनको भूखा नहीं रखना है, खाली पेट नहीं छोड़ना है बिल्कुल भी। तो ज़्यादा से ज़्यादा उनको लिक्विड देते थे। लिक्विड से उनको बहुत ज़्यादा हेल्प मिली। स्टीम उनको हम, हमने दो बार दिलवाया, स्टीम से उनको बहुत ज़्यादा हेल्प मिली और वो वन वीक में या फिर टेन डेज में रिकवर कर गई हैं। अभी उनका जो ऑक्सीजन लेवल है वो 93 तक पहुंच गया है, जो नॉर्मल है 92 93 तक उनका ऑक्सीजन आ रहा है। होपफुली और भी ठीक हो जाएगा with the passage of time, क्योंकि उन्होंने रिकवर कर लिया है। सो, ये जो कंडीशन थी ये थी मेरे घर की। अब कुछ चीज़ें मैं आपको बताती हूँ जो मेरे एक्सपीरियंस पे बेस्ड है कि आपको क्या करना है अगर आपके घर में किसी को भी कोरोना हो रखा है या फिर हो सकता है। सबसे पहले अगर किसी को भी सिम्टम्स दिखाई देते हैं, हल्के से फीवर के भी, हल्के सा फीवर भी किसी को है, तो उसको तुरंत घर से एकदम अलग करके you know quarantine कर दीजिए, उसको एक रूम में अलग रख दीजिए ताकि आपकी फैमिली में स्प्रेड ना हो। ये गलती हम लोगों ने की थी कि हमने ध्यान नहीं दिया जब हमारे फादर इन लॉ को हुआ था। सो, उस इंसान को अलग कर दीजिए, तुरंत टेस्ट करवाइए, डॉक्टर जो मेडिसिन देता है वो मेडिसिन स्टार्ट कीजिए देना। ऑक्सीमीटर आपके घर में होना ही होना चाहिए। दो चीज़ें मस्ट हैं जो आपको लेनी है, एक ऑक्सीमीटर जिससे आप चेक कर सकते हैं ऑक्सीजन कितना है आपकी बॉडी का, और थर्मामीटर जिससे आप अपना फीवर चेक करेंगे, क्योंकि फीवर मेन है और आपका ऑक्सीजन आपको पता होना चाहिए। ऑक्सीमीटर आप लें तो अच्छी क्वालिटी का लें। ऑक्सीजन जब किसी का कम होता है तो ऐसा नहीं होता कि किसी का 90 है अगले दिन या फिर you know दो घंटे में ही उसका 80 हो रहा है, इतना जल्दी डाउन नहीं होता। कम होने में थोड़ा टाइम लगता है, एक दो पॉइंट कम होता है, 95 है, 93 आ रहा है, फिर 92 आ रहा है, फिर 90 हो गया, इस तरीके से कम होता है ऑक्सीजन। सो आ, जैसे किसी का अगर है कि 92 है तो इतना पैनिक ना हो। अभी एक वीडियो वायरल हो रही है एक डॉक्टर की जो यूएस से पढ़कर आए हैं, उनकी मैंने वीडियो देखी थी और जो ये बोल रहे हैं कि 93 ऑक्सीजन अगर आ गया है किसी का तो ये खतरे की घंटी है। तो यार इतना पैनिक होने की जरूरत नहीं है। I believe जो लोग हैं, जो डॉक्टर्स हैं, लोगों की कंडीशन का, लोगों के डर का गलत फायदा उठा रहे हैं। ये मेरा पर्सनली बिलीव है, मेरा पर्सनली मानना है, क्योंकि मेरे घर में भी मेरी सास सास का 84 तक गया था, वो डेंजर कंडीशन थी नो डाउट, लेकिन हमने उनको भी रिकवर किया है घर पर ही। सो, मैं ये नहीं बोल रही कि 84 तक आप कोई एक्शन ना लें, लेकिन अगर किसी का ऑक्सीजन 93, 92 है तो इतना ज़्यादा पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, घर पे आप ट्रीट कर सकते हैं। 92 से जब ऑक्सीजन नीचे जाता है तो वो खतरे की घंटी होती है, 90 से नीचे नहीं होना चाहिए। अगर हद से हद 90 के बाद अगर किसी का ऑक्सीजन गिरता है तो आपको अलर्ट होने की ज़रूरत है उस इंसान के लिए। सो, 92 तक भी अगर आपका ऑक्सीजन है तो इट्स ओके, और अपना ख्याल रखिए। डेली आप एक बार अपना ऑक्सीजन ज़रूर चेक कीजिए अगर आपको कोरोना है तो। इसके अलावा आप लोग इस समय न्यूज़ देखना बिल्कुल बंद कर दीजिए। जब आप न्यूज़ देख रहे हैं ना, क्योंकि मैंने पर्सनली न्यूज़ देखना बंद कर रखी है और घर में भी इंस्ट्रक्शंस हैं कि कोई न्यूज़ नहीं देखेगा। न्यूज़ में हर जगह त्राही त्राही दिखाई जा रही है, ऐसा लग रहा है जैसे दुनिया ख़त्म होने वाली है। नो डाउट सच में कोरोना इतना ज़्यादा फैल चुका है। मैंने पर्सनली ही अपने नोन की, बहुत लोगों की डेथ के बारे में भी सुना है, लेकिन न्यूज़ देखकर ऐसा लगता है मतलब झेल नहीं पाता है, झेल नहीं पा रहे हो आप लोग जब न्यूज़ देख रहे हैं। न्यूज़ में हर एक चीज़ नेगेटिव ही दिखाई दे रही है बहुत ज़्यादा। उसमें बस आपको ये बताया जा रहा है कि रोज़ कितने लोग मर रहे हैं, शमशान में जलाने के लिए जगह नहीं है, इतने लोगों ने रोड पे दम तोड़ दिया। मैं कह रही हूँ अगर ऐसा है भी तो आप मत जानिए उसको, मत देखिए ऐसी न्यूज़। आप सिर्फ एक दो चैनल देख लीजिए जिस पर न्यूज़ ना दिखाई जा रही हो, जिस पे थोड़ा सा अवेयरनेस फैलाई जा रही हो, आपको ट्रीटमेंट बताया जा रहा है, ऐसे ही चैनल देखिए। ज़्यादा न्यूज़ ना देखिए, अपने आप को मीडिया से बिल्कुल कट ऑफ कर ले इस टाइम के लिए, क्योंकि जितना ज़्यादा आपका स्ट्रेस लेवल बढ़ेगा उतना ज़्यादा आपका ऑक्सीजन गिरेगा, क्योंकि आपका ऑक्सीजन लेवल आपके स्ट्रेस लेवल पर भी डिपेंड करता है कि आपका स्ट्रेस किस लेवल का है। तो स्ट्रेस आपको नहीं लेना है बिल्कुल भी। अपने घर का इन्वायरमेंट आप अच्छा रखिए, खुशनुमा रखिए, इतना घबराने वाली बात नहीं है। इसके अलावा एक और चीज़ देखिए, कोरोना जिनको ज़्यादा इफ़ेक्ट कर रहा है वो वो लोग हैं जिनको you know कोई ना कोई ऑलरेडी प्रॉब्लम है, जिनको शुगर है, जिनको अस्थमा है, जिनको कोई हार्ट का इश्यू है, जिनको बॉडी में ऑलरेडी कोई प्रॉब्लम्स है, उनके साथ में जो कोरोना है वो ज़्यादा बिगड़ रहा है। जो नॉर्मल लोग हैं, हेल्दी लोग हैं, अगर उनको कोरोना हो रहा है तो उनके लिए कोरोना सर्दी जुकाम से ज़्यादा और कुछ भी नहीं है। सो अगर आप फिट हैं, ठीक ठाक हैं, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप घर पर ही ट्रीटमेंट लीजिए, घर पर ही अपने आप को ठीक रखिए, आप ठीक हो जाएंगे विद इन टेन डेज। अगर आपके घर में कोई बुजुर्ग इंसान है या फिर ऐसा कोई इंसान है या फिर आप ऐसे इंसान हैं जिसको कोई प्रॉब्लम है, तो आपको थोड़ा ज़्यादा कंसर्न होने की ज़रूरत है, अपना कुछ ज़्यादा ही ख्याल रखने की ज़रूरत है। अगर किसी का भी ऑक्सीजन 90 से नीचे होता है या फिर 90 तक भी होता है तो आपको ज़रूरत है कि ज़्यादा आप अवेयर हो जाए उस इंसान के लिए, अलर्ट हो जाए, कोशिश करें कि उसको एडमिट करवा दें हॉस्पिटल में। You know doctor की भी अभी एक न्यूज़ आई थी जिसमें लोग डॉक्टर्स बोल रहे हैं कि जो eighty, ninety percent, sorry, ninety percent जो पेशेंट हैं कोरोना के वो घर पर ही ठीक हो सकते हैं, वो ज़बरदस्ती डर के वजह से हॉस्पिटल में एडमिट हो रहे हैं, उनके वजह से जो एक्चुअली ज़रूरतमंद है उनको बेड नहीं मिल पा रहा है। तो बहुत सारे लोग हैं सिर्फ घबराहट में ही, क्योंकि उनको नॉलेज नहीं है, वो लोग हॉस्पिटल में एडमिट हो जाते हैं, पैनिक हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, हॉस्पिटल भागते हैं। तो ऐसा ना करें, थोड़ा सा अवेयर रहें, घबराएं ना और अपने आप को घर पर ही कोशिश करें ठीक करने की, आप घर पर ही ठीक हो जाएंगे। जहाँ तक रही मेरी बात, ऑब्वियसली शायद मोर देन टेन, टेन डेज हो चुके हैं, आई थिंक फिफ्टीन डेज हो चुके हैं और मैं बहुत अच्छा फील कर रही हूँ। थोड़ी सी वीकनेस है जो जाते जाते जाएगी। घर में भी सबका you know oxygen level ठीक है, सब लोग ठीक हैं और फिट है पहले की तरह, लेकिन थोड़ा प्रिकॉशन हम लोग ले रहे हैं कि बाहर ना जाएं अभी भी, क्योंकि अभी टेस्ट नहीं करवाया है किसी ने, टेस्ट करवाना अभी बाकी है हम लोगों का, उसके बाद हम लोग देखेंगे क्या करना है। सो, आप लोग अपने आप का ख्याल रखें, घबराएं ना, ऑक्सीमीटर लेकर आए, थर्मामीटर लेकर आए, अपना ऑक्सीजन डेली चेक करते रहें और पैनिक ना हो। जो अपना इन्वायरमेंट है घर का उसको थोड़ा अच्छा बनाकर रखिए और न्यूज़ ना देखें। बस मेरी यही एडवाइस है, अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। ये वक्त है गुजर जाएगा, क्योंकि वक्त की सिर्फ एक ही खासियत है कि ये सदा नहीं रहता। फिर मिलूंगी किसी यूजफुल वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।